इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह डाइबिटीज के लोगों में बलड शुगर के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है। Glitter M.0.5 टेबलेट सीनियर को खाने के साथ लेना चाहिए। अधिक्तम लाब प्राप्ट करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें। आपका डॉक्टर यह निरनय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं ये आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें। अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके बलड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किड्नी का नुकसान, अंधापन, नसों से संबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है। याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इस से बचना चाहिए। इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हिरदे रोग था तो अपने डॉक्टर को बताएं। ये उप्यूक नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिवर फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें।